तो आज हम पढ़ने वाले हैं J2EE architecture, ठीक है। तो ये जावा टू आर्किटेक्चर क्या है ये देखते हैं। तो इसमें क्या होता है कि पहले हम यूज़ करते हैं, तो आपको शॉर्ट में इसकी डेफिनेशन बताऊंगा कैसे प्रोसेस काम करती है। एग्जाम में जो भी लिखने को आएगा वो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, इसको कैसे इंप्लीमेंट करना है, कोडिंग क्या है वो हम नेक्स्ट वीडियो में देख लेंगे। तो यहाँ पर इसका एक मॉडल बताऊंगा कि किस तरह से मॉडल काम करता है, ठीक है। तो ये क्या है कि ये यूज़ करता है मल्टी टायर मॉडल, ठीक है। और इसकी फंक्शनैलिटी है एप्लीकेशन की सेपरेट करना, आइसोलेटेड फंक्शन, ठीक है। इसको तीन टायर में इसको बांटा गया है, तो अलग अलग टायर में अलग अलग काम करता है ये J2EE architect architecture, ठीक है। तो पहला है इसका क्लाइंट टायर, ठीक है। अब क्लाइंट टायर में क्या वो देखेंगे, फिर आता है इसका मिडिल टायर जो इसका बीच का पार्ट है, और तीसरा आता है इसका डाटा टायर, ठीक है, जिसको हम इंटरप्राइज डाटा टायर भी कहते हैं या फिर इंटरप्राइज इंफॉर्मेशन सिस्टम टायर भी कहते हैं, ठीक है। तो एग्जाम में आएगा तो आप तीन टायर लिख सकते हो उसको, फिर इसके अंदर आप और डेप्थ में डिफ्रेंशिएट कर सकते हो एग्जाम में, ठीक है। तो देखते हैं तीन, ये तीन है क्या। तो ये है सबसे पहले, ठीक है। तो ये ब्राउज़र है, यहाँ ब्राउज़र, फिर एप्लीकेशन क्लाइंट, एप्लीकेशन क्लाइंट और एप्लीकेशन क्लाइंट एंड कंटेनर, ठीक है। तो ये यहाँ बीच में से एक लाइन डाल रखी है, ठीक है। ये बॉक्स एक ही है लेकिन ये ऊपर नीचे अलग अलग काम कर रहा है, ठीक है। और इसको हम क्लाइंट टायर कह रहे हैं। फिर दूसरा आता है हमारा मिडिल टायर जो कि बीच में इसका काम करेगा, ठीक है। और ये तीनों जुड़े हुए हैं एक साथ, ठीक है। और फिर आता है हमारा इंटरप्राइज टायर, डाटा टायर, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, अब देखो ये तीनों एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे हैं और तीनों काम कर रहे हैं। एक इसमें देखा जाए तो एक प्रोग्राम ही है ये एक, ठीक है। तो क्लाइंट टायर के अंदर हमारा ब्राउज़र है जो कि इंटरेक्ट करता है क्लाइंट के साथ, ये फ्रंट एंड है और ये यूज़र इंटरफेस है, ठीक है। तो ये डायरेक्ट हमारा क्या करेगा, जो भी क्लाइंट है उससे डायरेक्ट टच में रहेगा, जो क्लाइंट है वो इसी से इंटरेक्शन करेगा, ठीक है। ये यूज़र इंटरफेस एप्लीकेशन में कह सकते हैं इसको। ये इनपुट लेगा यूज़र से जो क्लाइंट टायर है, ठीक है, और उसको फॉरवर्ड करेगा किसे, मिडिल टायर को, ठीक है। और यहाँ यहीं पर क्लाइंट टायर पर ही हमारे फायरवॉल वो काम करते हैं। तो अगर क्वेश्चन आता है कि तो आप इसको लिख पॉइंट में लिख सकते हो कि फायरवॉल अगर हमारे क्लाइंट टायर में काम करते हैं, ठीक है, तो ये बचाएगा भी यही, ठीक है। अब आता है हमारा मिडिल टायर जिसको हम सब टायर भी कहते हैं। ये प्रोसेस क्या करता है, ये प्रोसेस करता है क्लाइंट टायर की रिक्वेस्ट। यहाँ मान लो किसी क्लाइंट ने कोई रिक्वेस्ट भेजी, तो ये जो रिक्वेस्ट है ये प्रोसेस यहाँ पर होगी। इसमें देख लो सबसे पहले जे सी जे एस पी है, फिर हमारा सर्व सर्वलेट है, फिर हमारा वेब कंटेनर है जो कि जुड़ा हुआ है हमारा ई जी बी से। ई जी बी हमारा क्या है, ये ई जी बी सिंपली एक डिप्लॉय बिजनेस एप्लीकेशन है। इसके अंदर क्या होते हैं कि बिजनेस लॉजिक होते हैं, किस तरह से बिजनेस काम करना चाहिए, क्या लॉजिक अप्लाई होनी चाहिए, वो सब ई जी बी के अंदर है, ठीक है। और ये ये ई जी बी कंटेनर है, जो ये हिस्सा है वही ई जी बी कंटेनर है। और ये पूरा हमारा जो एप्लीकेशन है ये J2EE Application Server है और ये J2EE server है, ठीक है। तो यहाँ पर हो क्या रहा है आप ये देखिए, ये प्रोसेस करता है क्लाइंट की रिक्वेस्ट, हमें पता है ना, और वापस बैक टू क्लाइंट। ये देखिए यहाँ पर जो डायग्राम्स बना रखा है, यहाँ पर ये क्लाइंट यहाँ भेजेगा और वापस प्रोसेस करके रिक्वेस्ट यहाँ भेज देगा, ठीक है। अब इसमें ई जी बी का काम क्या है, ये सिंपली कंटेन करता है कलेक्शन ऑफ ईजीबी, ये डिप्लॉय और ये क्या करता है, बिजनेस लॉजिक को अप्लाई करता है, ठीक है। यहाँ पर सिस्टम सर्विस भी हो रही है, मतलब यहाँ पर रिसोर्स पूलिंग भी हो रही है, थ्रेड मैनेजमेंट भी हो रहा है और डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है ऑब्जेक्ट प्रोटोकॉल, ठीक है। ऑब्जेक्ट प्रोटोकॉल भी डिस्ट्रीब्यूट है यहाँ पर, थ्रेड मैनेज भी हो रहा है कि, कि कौन से प्रोसेस कैसे होनी चाहिए, यहाँ पर सब यहीं यहाँ पर यहीं पर मैनेज हो रहा है, ठीक है। रिसोर्स की पूलिंग भी हो रही है। रिसोर्स पूलिंग का मतलब है कि कौन सी जो रिसोर्स है यहाँ कौन सी चीज़ को पहले लगाना चाहिए, कौन सी चीज़ को ये जो रिक्वेस्ट भेजी है पहले कौन सी रिक्वेस्ट को प्रोसेस करना चाहिए, फिर कौन सी रिक्वेस्ट को प्रोसेस करना चाहिए, फिर उसको कैसे भेजना है, वो सब इसी J2EE application server के अंदर हो रहा है, ठीक है। अब आता है हमारा तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये है हमारा डाटाबेस और डाटाबेस सर्वर, ठीक है। ये क्या यहाँ पर क्या हो रहा है, इसको हम इंटरप्राइज डाटा टायर भी कहते हैं या डाटा टायर भी कह सकते हैं इसको, ठीक है। ये तीसरा हिस्सा है इसका और ये कनेक्टेड है किससे, मिडिल टायर से और क्लाइंट टायर से। तो ये अब यहाँ पर क्या हो रहा है देखिए, ये ये एक कनेक्टिविटी है किसके बीच में, जावा ई ई एप्लीकेशन के बीच में और नॉन जावा ई ई एप्लीकेशन के बीच में, ठीक है। तो जो नॉन जावा एप्लीकेशन है उसको कनेक्ट करता है जावा एप्लीकेशन से। इसके अंदर डाटाबेस है जैसे कि हम देख सकते हैं और ई आर पी है। ये इसमें क्या इंटरप्राइज ई आर पी को हम इंटरप्राइजेज रिसोर्स प्लानिंग भी कहते हैं। तो यहाँ जो रिसोर्सेज की सारी जो प्लानिंग हो रही है, मतलब किस तरीके से रिसोर्स को, ई आर पी का मतलब है कि किस तरह से डाटाबेस में रिसोर्स को रखना चाहिए, कि कौन सा रिसोर्स हमारा पहले आएगा, फिर कौन सा रिसोर्स के बाद में आएगा, फिर कौन सा रिसोर्स थर्ड में आएगा। तो उस तरीके से किस, किस तरीके से डाटा को हम अरेंज करेंगे किसी भी डाटाबेस में, वो ई आर पी के अंदर आता है, ठीक है। तो ई आर पी सब इसी के अंदर हो रहा है, ठीक है। और ये बैक एंड है किसी भी एप्लीकेशन का। मान लीजिए क्लाइंट ने कोई अपना नाम डाला, डिटेल डाली, ठीक है, और उसको फिर मान लीजिए किसी उसने अपने लॉगिन या साइन अप करने की कोशिश करी, मैं उसने साइन अप किया, ठीक है, तो इस सपोज कहाँ स्टोर हो जाएगा, यहाँ पर स्टोर हो जाएगा डाटाबेस के अंदर, ठीक है। और जो प्रोसेस करना है फिर मिडिल टायर का इस्तेमाल कर सकता है और फिर ये कैरी ऑन कर सकता है यहाँ पर क्लाइंट टायर में। तो ये पूरा J J2EE architecture है, इस तरीके से काम करता है। तो अगर आपको समझ समझ में आया कॉन्सेप्ट तो लाइक कीजिएगा। Thank you and tata, bye bye.